नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम लेकर आए हैं palak ki badi. तो दोस्तों इस बड़ी को आप साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और पालक का फ्लेवर साल भर के लिए ले सकते हैं। जब भी आप palak ki badi बनाकर रखते हैं और जब भी आपको मन करे इस बड़ी की सब्जी बना सकते हैं दोस्तों। बहुत ही स्वादिष्ट दोस्तों लगेगी आपकी सब्जी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं palak ki badi बनाने की तरफ। इस बड़ी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर दो बंडल पालक ले लिया हूँ, उसको अच्छी तरह से धोकर कट कर लिया हूँ। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों मैं पालक को चॉप किया हूँ। इसके बाद दोस्तों हम ग्राइंडिंग जार लेंगे और ग्राइंडिंग जार में चॉप किया हुआ पालक ऐड करेंगे। आधा चॉप किया हुआ पालक ऐड करेंगे और आधा दोस्तों बचा लेंगे। जो ग्राइंडिंग जार में पालक हम ऐड किए हैं इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो पेस्ट को दोस्तों एक बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ उड़द की दाल। एक कप मैं ओवरनाइट के लिए भिगो कर रखा था। जब यह अच्छी तरह से भीग जाए तब हम यहाँ पर दो बार अच्छे से धो लेंगे। फिर इसके बाद दोस्तों ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे और ग्राइंडिंग जार में इसके ऊपर हम दोस्तों पालक का पेस्ट ऐड कर देंगे। पालक का पेस्ट ऐड करने से दोस्तों अच्छी तरह से हमारी दाल पीस करके रेडी हो जाएगी। तो पीसने के बाद दोस्तों इसको मैं एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगा। ट्रांसफ़र करने के बाद दोस्तों अब हम जो दाल का पेस्ट है उसको अच्छी तरह से फेंटेंगे। जितना आप अच्छे से फेंटेंगे ना उतना बढ़िया आपकी बड़ी तैयार होगी, एकदम फूली फूली। तो बढ़िया तरह से दोस्तों ये फेंट करके रेडी हो गई है। इसके बाद दोस्तों हम चेक करेंगे कि ये मिश्रण तैयार हुआ है कि नहीं बड़ी बनाने के लिए। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और पानी के ऊपर यहाँ पर हम डाल देंगे। तो मिश्रण पानी के ऊपर तैरने लगा है दोस्तों। इसका मतलब दोस्तों बड़ी बनाने का एकदम परफेक्ट मिश्रण तैयार हो गया है। इसके ऊपर दोस्तों कटी हुई पालक ऐड कर देंगे, जो बचा हुआ था पालक उसको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद दोस्तों अब बारी है यहाँ पर आधा चम्मच नमक ऐड करने की। तो बड़ी में नमक ज़्यादा दोस्तों इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मिश्रण तैयार हो गया है बड़ी बनाने का। इसके बाद दोस्तों हाथ को एकदम क्लियर कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ थाली, तो थाली में मैं यहाँ पर पहले से ऑयल लगाकर रखा था। इसके बाद दोस्तों हम एक चम्मच के करीब यहाँ पर लेंगे मिश्रण और उसको भजिया जैसे बनाते हैं ना वैसे बड़ी बना लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों जैसे मैं बना रहा हूँ वैसे आप बना सकते हैं दोस्तों इस बड़ी को।
बहुत सिंपल है दोस्तों palak ki badi बनाने के लिए। अब बारी है इसे सुखाने की, तो दो दिन तक तेज़ धूप में सुखा लीजिए दोस्तों, और फिर जब दो दिन के बाद अच्छी तरह से ये सूख कर रेडी हो जाएगी तब आप इसकी सब्जी बना सकते हैं दोस्तों। तो ये दोस्तों बिल्कुल ख़राब नहीं होगी सालों साल तक। आप इसको एयर कंटेनर में रख कर जब भी आपका मन करे सब्जी इसकी बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट सब्जी बनती है दोस्तों। तो दोस्तों बड़ी palak ki badi का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम ऐसा वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं फिर।